बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज Ateeq dental care के प्लेटफॉर्म से आपको कुछ इन्फॉर्मेशन दे दूँ। सबसे पहली बात यह कि लोगों का dentistry के बारे में कंसेप्ट बहुत अजीब सा है। कुछ लोग सवाल करते हैं कि 4 साल का जो BDS का कोर्स होता है उसमें आपने 32 दांत पढ़ने होते हैं, तो 4 साल में आपसे 32 दांत नहीं पढ़े जाते, तो ये बड़ी मिसकंसेप्शन है। अब ये modern dentistry का दौर है, चीज़ों में जिद्दत आ रही है, चेंजेस आ रही है। सिर्फ 32 दांत पढ़ने नहीं होते, इसके अलावा क्या करना होता है, ये आज का टॉपिक। एक पेशेंट हमारे पास शदीद दर्द के साथ आता है, उसका दांत हमने बचाना होता है ऑन एवरी कॉस्ट। हर सूरत में हमारी कोशिश ये होती है उसकी नेचुरल जो चीज़ है, एक वाइटल ऑर्गन जो हमारे मुंह के अंदर है, उसे बचाना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अगर वो निकल गया तो उससे आर्टिफिशियल प्रोस्थेसिस की तरफ जाना पड़ेगा। अल्लाह ताला ने जो चीज़ बनाई उसका नेमुल बदल तो नहीं हो सकता, इसलिए आइडियली नेचुरल चीज़ों को बचाना बहुत ज़रूरी है। इसीलिए डिफरेंट प्रोसीजर अब टाइम के साथ साथ आ गए। इवन के हमने स्टेम सेल का यूज़ भी किया है। दांत के अंदर जो गूदा या नर्व होती है जिसे पल्प भी कहते हैं, वो भी हमने रीजनरेट किया है। और ये 2012 की बात, आज से 11 साल पहले की बात। उसका फ़ायदा क्या होता है कि दांत दोबारा अपनी वाइटैलिटी रीगेन कर लेता है, यानी उसे डेड नहीं कहेंगे, दोबारा एक तरह नेचुरल दांत की तरह बन जाता है। उसके लिए उसकी जो नर्व होती है उसे हम रीजनरेट करते हैं with the help of stem cells. इसके अलावा चांदी की फिलिंग मोर देन 150 ईयर से यूज़ हो रही थी पहले, अब 2009 में नॉर्वे ने बैन की थी मरकरी के इशू की वजह से। इसके अलावा आहिस्ता आहिस्ता पूरी दुनिया के अंदर से अमलगम की फेजिंग आउट हो रही है और आजकल सिर्फ एक ही मटेरियल है जो dental कंपोजिट के नाम से tooth coloured filling material है। तो उसकी स्ट्रेंथ भी अब अच्छी आ रही है, जो अमलगम का कंपेयर किया जा सकता है जिससे, प्लस वो देखने में अच्छी लगती है, लाइफ लाइक अपीयरेंस होती है, नेचुरल की तरह लुक होती है। एक तो tooth coloured filling material है, दूसरा उसकी स्ट्रेंथ भी अच्छी आने लगती है। तो ये किस वजह से सारा कुछ हो रहा है? टेक्नोलॉजी की वजह से। अब वो 32 दांतों वाली गेम ख़त्म हो गई, अब modern dentistry की तरफ जा रहे हैं। Latest innovation, stem cell technology, even के बायोटूथ जो पूरा नया दांत बनाने पे भी काम हो रहा है, वो अभी स्टिल इन प्रोसेस है, लेकिन इंशाल्लाह फ्यूचर में हो जाएगा।
इस तरह नए मटेरियल कंपोजिट के अंदर नैनो टेक्नोलॉजी यूज हो रही है, नैनो कंपोजिट इन यूज है, नैनो पार्टिकल्स जो हैं इनका इस्तेमाल बहुत ज़्यादा होता है, इनकी एंटी बैक्टीरियल प्रॉपर्टी भी होती है। इवन के रूट कैनाल के अंदर डिसइंफेक्शन के लिए भी इन्हें यूज़ किया जाता है, कंपोजिट के अंदर भी नैनो पार्टिकल होते हैं। तो dentistry के जो वेरियस फील्ड्स हैं, स्पेशलिटीज हैं, उसमें नैनो पार्टिकल्स का इस्तेमाल भी बहुत ज़्यादा होने लग गया है। फिर dental इम्प्लांट, आर्टिफिशियल प्रोस्थेसिस में अगर आपके पास कोई अच्छी ऑप्शन है वो dental इम्प्लांट किया जाती है। पहले कन्वेंशनल ब्रिज होता था जिसके लिए आपको साइडों वाले दांतों को भी रगड़ना पड़ता था, उनके ऊपर क्राउनिंग करनी पड़ती थी। अब dental इम्प्लांट एक अच्छी ऑप्शन है, उसमें भी अब ऐसे इम्प्लांट आ गए जिसमें ज़्यादा आपको लंबा वेट नहीं करना पड़ेगा। कन्वेंशनल इम्प्लांट में आपको 4 to 5 month wait करना पड़ता है ताकि उसकी बोन से ग्रिप अच्छी बन जाए, ऑस्टियो इंटीग्रेट हो जाए। अब जो नई टेक्नोलॉजी आ रही है जिसे मोनो इम्प्लांट भी कहा जाता है, उसमें 1 वीक के अंदर आपका इम्प्लांट स्टेबल हो जाता है और उसके ऊपर आप क्राउन लगा सकते हैं, इसे कहते हैं मोनो इम्प्लांट। तो ये भी पेशेंट के लिए एक अच्छी ऑप्शन है, एक सहूलत है कि ज़्यादातर उसका मुंह खाली नहीं रहेगा, उसे फिक्स प्रोस्थेसिस इतनी अर्ली स्टेज में मिल जाएगा। तो ये सारा किस वजह से? modern dentistry की वजह से। रूट कैनाल के अंदर भी कई मटेरियल आ गए हैं, जैसे MTA के नाम से जो बायो एक्टिव मटीरियल है, इसके बाद बायोडेंटीन है, बायोसिरेमिक्स हैं, as a root canal sealer भी यूज़ होते हैं, रूट एंड क्लोजर के लिए भी यूज़ होते हैं, पल्प कैपिंग के लिए भी यूज़ होते हैं, परफोरेशन रिपेयर के लिए भी यूज़ होते हैं, बच्चों में पल्पोटमी के लिए यूज़ होते हैं। बच्चों के लिए भी आसानियाँ बहुत आ गई हैं। यूजुअली बच्चों को जनरल एनेस्थीसिया की तरफ लोग ले जाते हैं, जबकि हर केस में उसकी ज़रूरत नहीं होती। उनके लिए कंजर्वेटिव ट्रीटमेंट की ऑप्शन अवेलेबल है। सबसे पहले आ जाता है LSTR, lesion sterilization and tissue repair therapy, जिसे पहले नॉन वाइटल पल्पोटमी का नाम भी दिया गया, या SDF जो होता है, सिल्वर डायमीन फ्लोराइड, इससे आपकी केरीज अरेस्ट हो जाती है। तो बच्चों में ये दो चीज़ें बड़ी अहम हैं, क्योंकि बच्चों का ट्रीटमेंट करना वैसे मुश्किल होता है, इंजेक्शन का डर लगता है, dental फोबिया बच्चों में ज़्यादा इशू होता है। उसके लिए हमें कंजर्वेटिव ऑप्शन की तरफ जाना पड़ता है, जिसमें LSTR बड़ी अच्छी ऑप्शन है, lesion sterilization and tissue repair therapy. इसके अलावा कॉन्शियस सेडेशन की ऑप्शन भी यूज़ कर सकते हैं। अगर आपने जनरल एनेस्थीसिया की तरफ नहीं जाना तो कॉन्शियस सेडेशन, उससे भी बच्चे का आप इजीली ट्रीट कर सकते हैं। इसके अलावा एक बहुत ज़्यादा जो dentist मिस करते हैं, बिहेवियर मैनेजमेंट है।
बिहेवियर में कैसे मैनेज करना है, बच्चे को डिस्ट्रैक्ट कर सकते हैं, बच्चे के हाथ में मोबाइल पे कोई गेम लगा दें, सामने टीवी पे कोई वीडियो गेम है उसकी पसंदीदा कार्टून लगा दें, जिससे बच्चे का जहन डिस्ट्रैक्ट हो जाएगा, आप उसका ट्रीटमेंट कर लें। टेल शो do, tell उससे पहले बताना है, फिर शो उसे दिखाना भी है प्रोसीजर, फिर उसे किसी और पेशेंट पे करके दिखा सकते हैं उसके सामने, जिससे उसका डर उतर जाएगा। मॉडलिंग होती है, किसी और पेशेंट को या किसी आर्टिफिशियल चीज़ पर उसे प्रोसीजर करके दिखाना होता है। तो इस सारे बिहेवियर मैनेजमेंट का फ़ायदा जो होता है कि बच्चे का डर दूर हो जाता है। और चाइल्ड पेशेंट जब भी आपके पास पहली दफ़ा विजिट करेगा, फर्स्ट टाइम उसकी ट्रीटमेंट नहीं करनी चाहिए। जस्ट उसे चेयर पे बिठाना, थोड़ा सा ब्रशिंग का बताना और थोड़ा सा जस्ट उससे कम्युनिकेट करना बहुत ज़रूरी है। उससे आपको आइडिया हो जाएगा बच्चा कैसे हैंडल हो सकता है, उसे कैसे आप ट्रीट कर सकते हैं। अगर आप फर्स्ट विजिट में उसे इंजेक्शन लगा के डरा देंगे तो नेक्स्ट विजिट में वो नहीं आएगा या फर्दर दांतों का ट्रीटमेंट वो नहीं कराएगा। ये तो पीडियाट्रिक dentistry से रिलेटेड होगा। अब एक जनरल लोगों के जो सवाल होते हैं कि हमारे दांत साफ नहीं होते, हमारे दांतों पे बहुत मसाइल रहते हैं कि हम 5-5 दफ़ा ब्रश करते हैं हमारे साफ नहीं होते, कुछ लोग ब्रश नहीं करते उनके साफ में। तो बेसिकली इस पर टेक्निक का फ़र्क होता है। कभी भी ब्रश हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन से नहीं करना, यानी कि इस तरह हॉरिजॉन्टल नहीं करना, हमेशा ऊपर से नीचे की तरफ वर्टिकल डायरेक्शन में अपने करना। उससे आपका पूरा दांत भी साफ होगा और गम्स का मसाज भी होगा और आपके मसाइल दूर हो जाएंगे। रिकमेंडेड तो ये कि 2 टाइम ब्रश करना आपको, रात सोने से पहले और सुबह नाश्ते से पहले। अब रिसेंट रिकमेंडेशन कहती है कि नाश्ते से पहले ब्रश करना चाहिए। इसके अलावा दिन में एक दफ़ा आप dental फ्लॉस जो धागा होता है यूज़ कर सकते हैं। पेस्ट में फ्लोराइड होना चाहिए, यूजुअली 1500 ppm होता है। बच्चों में कम होता है क्योंकि, या नहीं भी होता क्योंकि बच्चों में निगलने का चांस होता है toothpaste, उससे बच्चों को हार्म हो सकता है। माउथ वॉश का इस्तेमाल कम करना चाहिए। उसकी रिकमेंडेशन है अगर कोई आपको प्रॉब्लम है तो आप उसके लिए 1 मंथ सुबह शाम करें बस, उसके बाद उसे छोड़ दें। लॉन्ग टर्म माउथ वॉश से आपके दांतों पे स्टेनिंग हो सकती है, मुंह में बर्निंग सेंसेशन हो सकती है, आपका मुंह का टेस्ट चेंज हो सकता है। इवन के जो पेरोटिड ग्लैंड, जो कान के आगे जो ग्लैंड्स गदूद होते हैं, उनकी इन्फ्लेमेशन तक रिपोर्टेड हुई है। तो और आपके जो अच्छे बैक्टीरिया होते हैं, जो गुड फ्लोरा है आपका, वो भी डिस्टर्ब हो सकता है। इसलिए माउथ वॉश को रूटीनली यूज़ नहीं करना चाहिए, वरना आप केमिकल प्लाक रिमूवल पे डिपेंडेंट हो जाए। प्लाक रिमूवल का आइडियल तरीका मैकेनिकल ही है, तो टूथ ब्रशिंग आ सकता है, मिसवाक यूज़ कर सकते हैं, कोई भी करें उसकी टेक्निक सही होनी चाहिए। हमेशा वर्टिकल डायरेक्शन में आपने ब्रश या मिसवाक को यूज़ करना है।
अब कुछ लोगों के क्वेश्चन होते हैं कि मुंह से स्मेल बहुत आती है। इसके मल्टीपल कॉजेज हैं। ओरल मुंह के अंदर भी हो सकते हैं, एक्स्ट्रा ओरल हो सकता है, गले में हो सकता है मसला, मैदे में हो सकता है, जब कोई ऐसी डाइट ली है जैसे लहसुन की वजह से आ सकती है, या कोई ऐसी मेडिसिन ली है जैसे फ्लैजल, मेट्रोनिडाजोल, उससे भी मुंह में स्मेल आ जाती है। ये सारे फैक्टर आपको पता होने चाहिए। मुंह में अगर मुंह की वजह से आ रही तो सबसे मेन और 90% रीज़न ज़ुबान के ऊपर जो वाइट कोटिंग होती है उसकी वजह से आती है। इसलिए रिकमेंडेड ये भी है कि ब्रश करते हुए ज़ुबान पे भी ब्रश करना चाहिए। उसके लिए टंग स्क्रैपर भी मिलते हैं, या कई ब्रशेज़ की बैक साइड पे टंग क्लीनर होता है, उससे भी आप यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा कुछ पेशेंट क्वेश्चन करते हैं कि हम मीठा नहीं खाते इतना, ब्रश भी प्रॉपर करते हैं, फिर भी हमारे दांतों में कीड़ा बहुत ज़्यादा लग रहा है। तो उसमें अदर रीज़न भी आ सकती है, जैसे जीरोस्टोमिया, मुंह का खुश्क रहना, शुगर के मरीज़ों में मुंह खुश्क होता है, डिहाइड्रेशन में हो सकता है, कुछ बीमारियां हैं जैसे शोग्रन सिंड्रोम जो ऑटो इम्यून डिजीज, उसके अंदर आपका मुंह खुश्क रहता है। तो उससे आपने रूल आउट करना है कि इस वजह से उसका मुंह खुश्क हो रहा है। कैंसर के पेशेंट हैं जो रेडिएशन थेरापी पर, उनमें जीरोस्टोमिया आ जाता है। तो पहले उस मसले को ट्रीट करना है, फिर उससे ऑटोमेटिकली दूसरा मसला आपका ट्रीट हो जाएगा। इसके अलावा कई चीज़ों से लोगों को एडिक्शन होती है, जैसे शीशा पीने वाले बड़े लोग हैं आजकल, जिसे आइस भी कहा जाता है। अब आइस का शीशा क्या करता है, वो भी रैम्पेंट कैरीज करता है, उससे आपका मुंह ड्राई हो जाता है और आपके पूरे मुंह में दांतों में कीड़ा लग जाता है। इसलिए इन हैबिट्स से अपनी जान छुड़ानी चाहिए ताकि आपका मुंह आपका सही रहे। और रात के टाइम ब्रशिंग को एक हैबिट बना लें। लोग ज़्यादातर रात के टाइम ब्रश नहीं करते, जिससे उसकी कीड़ा लगने की प्रेवलेंस बहुत ज़्यादा होती है, यानी कि बहुत ज़्यादा केस रिपोर्ट हो रहे हैं दांतों में कीड़ा लगने की। इसके अलावा कुछ लोग पूछते हैं कि डाइट का क्या रोल है। डाइट में सिंपल सी बात है, जो चीज़ आपके मुंह से वॉश आउट हो जाएगी उसका कोई नुकसान नहीं है। जो डाइट या फूड आपके मुंह या दांतों पे लगी रह जाएगी उससे नुकसान होता है, उससे कीड़ा लगने का अमल शुरू होता है। बैक्टीरिया उससे न्यूट्रिशन लेके फर्मेंटेशन करके एसिड बनाएंगे, और जब एसिड दांतों पे लगेगा तो उससे कैल्शियम और फॉस्फेट दांतों में से निकल जाएगा, जिससे दांतों का स्ट्रक्चर कोलैप्स कर देगा और कैविटी, जिसे कुछ लोग खोड़ भी करते हैं, खड्डा सा दांत के अंदर एक डिफेक्ट सा बन जाता है। और जब वो कैविटी बन जाती है फिर उसका एक ही इलाज है कि उसे रिपेयर या रीस्टोर करना पड़ता है, वो आपको किसी फिलिंग मटेरियल से कर सकते हैं। तो ये अल्लाह ताला की बड़ी नेमत है दांत, और आपके मुंह में जो दांत है ये एक तरह से एंट्रेंस है आपके जिस्म की, इसकी केयर बहुत ज़रूरी है। अगर हम इसकी केयर करेंगे तो हमारे पूरी बॉडी पे इसके अच्छे रिजल्ट पड़ेंगे। अगर आपका मुंह साफ है तो आपका दिमाग भी फ्रेश रहेगा, आपका मैदा भी ठीक रहेगा। अगर आपका मुंह ही ख़राब है, उसमें इतना इतना पत्थर जमा हुआ है, कैलकुलस जमा हुआ है, वो सारे बैक्टीरिया खाने के साथ आपके जिस्म में जाएंगे और भी बीमारियाँ करेंगे, उसका आपको नुकसान होगा।
तो इसी तरह आप हमारे चैनल को देखते रहें, वीडियो को लाइक करते रहें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, ताकि Ateeq dental care के प्लेटफॉर्म से फर्दर भी आपको इंफॉर्मेटिव वीडियो फ्यूचर में आपको देते रहें। Thank you.